नमस्कार, प्यारे वित्रों, आपके लीए एक छोटी सी सूचना हमने collect किया है कहीं से, आपको बताने की लिए जो बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर डीयलेड अच्छा होगा, कि बीएड करना च्छा होगा, डीयलेड के लिए क्या process हैं, इसके लिए हम एक वीडियो ब किसा dealet करना अच्छा होगा कि beat करना अच्छा होगा तो विद्यारतियों हम आपको एक पहल सारी चीजे एक-एक करके बताने वाले हैं आप ध्यान से सुनेंगे इससे पहले आप इस वीडियो में आगे बढ़ें हम और आप आगे बढ़ें इससे पहले अच्छा होगा कि इस वीडियो को आप तुरंट का तुरंट सेयर करें और इस चैनल में ऐसे ही information fruitful information पाने के लिए आप इसे subscribe कर लें और bell icon पे भी click कर लें ये काम फटा-फट कर लें जिससे कि हम आगे बढ़ सकें दोस्तों चलते हैं अब हम आगे जो DLL है इसका मतलब होता है दोस्तों इसका फुल फाम होता है elementary education होता है elementary education होता है और जो आपका B.A.D. होता है इसका फुल फाम होता है दोस्तों bachelor education degree होता है तो दोनों education ही दोनों ही सिच्छक की नौकरी ही ही हो, आगे चलके मिलेगी दोनों पे, अब ऐसा नहीं है, कि आप डियलेट करोगे, तो रेलवे में जौब करोगे, ऐसा भी नहीं है, कि आप बेट करेंगे, तो ISPCS के लिए जौब करेंगे, नहीं, ISPCS का eligibility आपका 12th pass है, इसके बाद आप सन information आपके लिए रहा, दूसरा information ही है साथ हो, कि बच्चे क्यों इसको करना चाहते हैं, आपको अगर यह पता है, आप क्यों करना चाहते हैं, तभी करिएगा, वरना नहीं करिएगा साथ हो, यह आपके लिए suggestion है हमारा, क्योंकि कोई चीज अगर आपको पता होता है, उसमें knowledge जोता है, तभी आपको इसमें हाथ लगा रहाएगा, वना नहीं लगाना है, आपको इसमें हाथ आगे नहीं बढ़ना है, चाहते हो, क्योंकि आपका अगर M दूसरा है, आप कर कुछ और रहे हो, तो इसमें आपको सफलता नहीं मिलती है, यह आप बात जानते हैं, अब ज entraр, बारत तक क्यों बोला, इसके लिए आप आगे सुनिये, दोनों एक ग्ववर्मेंट जौब मिलेंगे, दोनों ग्ववर्मेंट प्रोफाइल हैं, दोनों के लिए आप ग्ववर्मेंट जौब अप्लिकेबल होँगे, चाहे आप डिया लट करने, चाहे आप बेट करन पहली बात दूसरी बात और है कि जब आप डियलेट करके पास आउट हो जाएंगे चारों सिमिस्टर तो आप प्रामरी के टीचर के लिए अप्लिकेबल हो जाएंगे यानि कि प्रामरी के टीचर यानि कि इंदसेंस एक से लेकर पांच तक लिए जो जॉब आती है इसके अब दोजार इक्यारा तक यह था नीड़े था यह फंडा था कि आप अगर डियलेट किये हैं तो एक से पांच तक के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर पाओगे एक से पांच तक के लिए प्रामरी लेबल के लिए जो टीचर की वेकेंसी आती है जो एक परसे बल्क में आती कि उसमें हम लोग अपना अप्लिकेबल हो जाएंगे अप्लाई कर सकेंगे और इस प्रज़े से चार साल यानि दो साल यानि कि चार समिस्टर तक वो अपना एक्जाम देते हैं और फाइनली वो टेट सीटेट देकर इसमें बैठने का इंतजार करते हैं जैसे कि उछ विद 2011 के बाद एक तरह से समझेजे इंडिया बंदर के हाथ में दो दो लड़ो आ जाना लगों दोस्तों बीएड जो है 2011 की पहले बहुत कम लोग करते थे और सरकार को यह बहुत जादे अम तब कि भयानक नजारा लगा आगे भाई बहुत कम कर रहे हैं तो हो सकता है हमें TGT PGT अब जो आपका ईजाम होता है इसमें बहुत ही कम अब कर गार करेंगे प्रामरी लेबार बहुता है उसमें कम होता है ना मातर का मतलब है तो इसmore से जो बीएड करने का मुड भी बनाते थे वो बीएड न Qरके डियाड करने स्क्सिडर ओनकर नहानिया इसमें 59,000 हुआ इस तरह के वेकेंसी आती है तो बच्चे इस तरह से इस तरह बीड से मूव कर गए किसमें डीलेड में लेकिन 2011 के बाद दोस्तों बहुत ही फंडा मतलब कि इन बीड वालों के हाथ में दो दो लड्डू दोनों हाथ में लड्डू आ गया अब इनको तो प्राइमरी के लिए भी अपलिकेबल हो गए और दोस्तों TGT PGT प्लस जूनियर जितने भी एक्जाम्स होते हैं टीचर्स के लिए जब आप बीड कर लोगे तो अपलिकेबल हो जाओगे अब आप यहाँ पर समझ गया होंगे कि हमें डीलेड करना चाहिए कि बीड करना चाहिए साथियों साथि और सीटेट लेवल के ही अपनी केबल एक्जाम दे सकते हो लेकिन आप TGT PGT यह सब एक्जाम नहीं दे सकते हों क्यों क्योंकि आपने डीलेड किया है अलिमेंटरी एजुकेशन का मतलब होता है डिप्लोमा जो कि 12 के बाद होता है उसमें आप अगर असनातक कर लिए तो सी लोग करेंगे अब यह नहीं कहते हैं कि अगर आप एक से पांच तक के लिए ही केवल teacher बनना चाहते हैं तो आप डियलेड न करें आप डियलेड बेसक करें लेकिन अगर आप बीड कर लेते हो तो आप एक से पांच तक तो eligible होगे ही प्लस उसके उपर 6 से 12 तक भी और प्लस PGT PGT junior level सब कुछ के लिए eligible हो जाओगे साथियों जितने भी वेकेंसी आते हैं teacher में तो आपके उपर है आप डिसाइड करोगे क्या करना है आपको टियलेड की बीड साथियों अगर साथियों आपको यह से समझ में आया हो यह वीडियो आपके लिए उचीत हो लाब दायक हो तो आप इसे जालर ज्यादा लोगों को सेयर करिए और यह किरस्तन हम से हमारे वीडियो हमें बनानी पड़ी तो आप लोग इसे सेयर करिए और अपनी संख्या बढ़ाए और ऐसे वीडियो पानी के लिए नीचे बेल आइकन पे क्लिक जरू करिएगा और जो रेट कलर का लिखा हुआ सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब भी जरू करेंगे साथियों नम सब्सक्राइब